आप सबको जय मसीह की। प्रभु का धन्यवाद करते हैं इस सुंदर सुबह के लिए। प्रभु का धन्यवाद हो कि प्रभु ने ये सुंदर सुबह हमें दी है और इस सुबह के समय हम उस परमेश्वर पिता का धन्यवाद करें, क्योंकि परमेश्वर पिता हमें रात भर संभाल कर एक नई सुबह को देने वाला परमेश्वर है। तो आइए हम सब मिलकर परमेश्वर के जीवित वचन से पढ़ें। भजन संहिता 119 का 105 पद में परमेश्वर का वचन कुछ इस प्रकार से कहता है, Tera vachan mere paun ke liy deepak और मेरे मार्ग के लिए उजियाला है। आमेन। सच में हमारा परमेश्वर महान है, जो कि उसका वचन हमें हर एक मार्ग में हमारी अगुवाई करता है। हमें किस प्रकार चलना है, हमें किस रास्ते पर चलना है, उस पर परमेश्वर पिता का वचन हमारी अगुवाई करता है। तो आइए हम धन्यवाद के साथ प्रभु की उपस्थिति में जाएं और प्रार्थना करें। धन्यवाद करते हैं जीवित अनुग्रहकारी पिता परमेश्वर प्रभु इस सुंदर सुबह के लिए प्रभु जो आपने हमारे जीवनों में दी। प्रभु जी हम धन्यवादी हैं कि रात के अंधकार से प्रभु जी आपने सुबह के उजियाले में हमारे प्राणों को जीवितों की पृथ्वी पर जीवित रखा प्रभु। इस बात के लिए हम पिता आपका धन्यवाद करते हैं। आज की सुंदर सुबह के लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं प्रभु। पिता जितने भी लोग इस प्रार्थना को सुन रहे हैं प्रभु, उन सबको आपकी उपस्थिति में रखते हैं प्रभु। आज की सुबह में हर एक जन पर प्रभु आपकी कृपा दृष्टि हो प्रभु, और हर एक मार्ग पर प्रभु आप उनकी सहायता और मदद करें परमेश्वर पिता। सच में प्रभु आप अच्छे हैं, आप भले हैं प्रभु, और आपकी करुणा सदा की है प्रभु। आपका प्रेम अगापे है प्रभु, और आप प्रभु हमारे आगे आगे चलने वाले परमेश्वर हैं और मार्ग को सीधा करने वाले परमेश्वर हैं। आप हमारे मार्ग के लिए उजियाला है परमेश्वर पिता। धन्यवाद करते हैं प्यारे खुदावंद। हम प्रार्थना करते हैं हर एक जन के लिए प्रभु जो इस प्रार्थना को सुन रहा है पिता परमेश्वर। प्रभु जी आप हर एक के साथ में आज पूरे दिन भर में होइए प्रभु। पिता जो कोई आज घर से बाहर निकलते हैं परमेश्वर पिता, जिस मार्ग पर जाते हैं प्रभु, जिस काम के लिए जाते हैं परमेश्वर, उस पर हम तेरे आशीष को, तेरी दया करुणा को प्रभु और तेरे प्रकाश को प्रभु उनके जीवन के लिए मांगते हैं परमेश्वर पिता। प्रभु जी आप उनकी सहायता और मदद करें प्रभु। हर एक काम को आप सफल करें परमेश्वर पिता। आज के पूरे दिन में प्रभु हर एक इंसान का प्रभु उनके परिवार में प्रभु हर एक कार्य प्रभु सफल होने पाए पिता परमेश्वर। प्रभु जी आप उनके मार्ग के लिए प्रभु आप सीधी युक्तियाँ बनाएं प्रभु जी। जो काम उनके नहीं बने हैं प्रभु वो आज के दिन में बनने पाए प्रभु। अच्छी युक्तियों को आप उनके जीवन में पूरा करें पिता परमेश्वर। प्रभु पिता जो अपने जॉब के लिए और प्रभु किसी भी प्रकार के लिए, किसी भी प्रकार के काम के लिए जाते हैं पिता परमेश्वर, प्रभु आप उसे सफल करिए पिता परमेश्वर। प्रभु हर एक के कारोबार पर आप आशीष करें प्रभु जी, हर एक के जीवन पर आप आशीष करें मेरे खुदावंद यीशु मसीह। हम प्रार्थना करते हैं परिवारों पर आपकी आशीष हो, बच्चों पर आपकी आशीष हो, हर एक के काम पर आपकी आशीष हो प्रभु जी। जो बीमार है प्रभु आप बीमार बीमारियों से उन्हें चंगाई दे प्रभु जी और उनके सहायता और मदद करें। मसीह के सामर्थ्य नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।